हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। clotrimazole दवा वेजाइनल टेबलेट, क्रीम तथा पाउडर इन सभी प्रिपरेशन में बनाई जाती है। Clotrimazole vaginal tablet, clotrimazole cream, इनके बारे में मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं। यदि आप इनका वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके इनका वीडियो देख सकते हैं। साथ ही वीडियो के लास्ट में एंड स्क्रीन पे इसकी पिक्चर दे रखी है, वहां पे भी क्लिक करके इनका वीडियो आप देख पाएंगे। यहाँ पर हम clotrimazole powder के बारे में जानकारी जानेंगे, जिसे हम clotrimazole dusting powder भी कहते हैं। यह clotrimazole powder एक antifungal medicine है जो फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने का कार्य करती है। साथ ही एजोल ग्रुप की इमिडाजोल दवा है। clotrimazole फंगस में सेल वॉल की क्षमता को कम करती है। यह फंगस में जो सेल वॉल को ग्रोथ के लिए जिम्मेदार मुख्य घटक इर्गोस्टेरॉल है, इसके बायोसिंथेसिस को नहीं होने देती है। फलस्वरूप फंगस में सेल वॉल के सिंथेसिस नहीं होता, ग्रोथ नहीं हो पाती, जिससे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन धीरे धीरे ठीक होने लगता है। अगर यहाँ पे clotrimazole powder की स्ट्रेंथ की बात करें तो ये मात्र एक स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, वह है वन परसेंट वेट बाई वेट की स्ट्रेंथ। साथ ही ये अलग अलग पैकेजिंग में अवेलेबल है, जो 50 ग्राम, 60 ग्राम तथा 100 ग्राम की पैकेजिंग है, जिसे आप आवश्यकता के अनुसार खरीद सकते हैं। अगर इस पाउडर को आप मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो आपको इसकी कुछ brand name की आवश्यकता होगी। कुछ पॉपुलर brand name जैसे कि Clocip powder, Candid powder, no moist powder, Zocon powder, Mycoderm C powder. यह इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली कहीं पे मिल जाएगी और हो सकता है इसके लिए भी कोई दूसरी ब्रांड आपको मिल जाए, क्योंकि जो दवा की ब्रांड होती है वो अलग हो सकती है, लेकिन दवा का जो मूल नाम रहेगा वो clotrimazole ही रहेगा। अब अगर इसकी प्राइस की बात करें तो जैसा आप सभी को पता है, जो प्राइस है पैकेजिंग तथा कंपनी के अकॉर्डिंग अलग अलग होती है, लेकिन जो ज़्यादातर प्रयोग लाई जाने वाला पाउडर की पैकिंग है वो है 50 ग्राम या 60 ग्राम। इसकी जो एवरेज प्राइस होती है वो रहती है सत्तर रुपये से लगाकर सौ रुपये। इतने रुपये में आपको मिल जाता है, जो भी आसानी से मिले उसे आप ले पाएंगे। अब वीडियो में आगे इसकी यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि एक antifungal medicine है, लेकिन ये थोड़ा बहुत antibacterial इफेक्ट भी रखती है, इसी कारण से इसका प्रयोग बहुत ही ब्रॉड क्षेत्र में काफ़ी अच्छी बीमारियों को ठीक करने के लिए भी लिया जाता है। कुछ बीमारियां जैसे यदि किसी व्यक्ति को रिंग वॉर्म इन्फेक्शन, गोल दाद हो गया हो, किसी को स्किन फोल्ड पे दाद हुआ हो, जैसे कि बगल में कोहनी जहाँ फोल्ड करते हैं, घुटने जहाँ फोल्ड करते हैं, अगर फंगल इन्फेक्शन हो गया हो, जननांगों के ऊपर या जननांगों के आसपास फंगल इन्फेक्शन हुआ हो, या कोई व्यक्ति है जिसके पाँव की जो अंगुलियां हैं उनके बीच में पाँव तली के ऊपर फंगल इन्फेक्शन हो गया हो, जिसमें व्यक्ति को ज़्यादातर सूजन आना, खुजली होना, इरिटेशन होना, जलन होना और कई बार दर्द होने जैसी स्थिति भी होती है, तो उनको ठीक करने के लिए यह पाउडर डॉक्टर द्वारा एडवाइज किया जाता है। और जो पाँव की अंगुलियों में तथा पाँव तले के ऊपर होने वाला इन्फेक्शन, ये ज़्यादातर नमी रहने के कारण, ज़्यादा पसीना होने के कारण होता है। और पसीने के कारण एक और इन्फेक्शन है जहाँ पे हम कमर में बेल्ट बांधते हैं, यहाँ पे भी होता है, तो इस जगह पे भी इसका प्रयोग लिया जा सकता है। और कई बार ऐसा देखा गया है किसी व्यक्ति को अगर फंगल इन्फेक्शन होता है, उसमें नमी बहुत ज़्यादा है, तो उसमें यह पाउडर दिया जाता है। और बच्चों में जब फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तो उसमें भी इस पाउडर का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि किसी बच्चे को डायपर रैशेस हो गए, लंबे समय तक डायपर पहनाया है, नमी रहने के कारण वहाँ पे रेडनेस हो गया, उसको बच्चे को खुजली चल रही है, थोड़ी बहुत सूजन भी आ गई, छोटे छोटे दाने हो गए, तो उस समय यह दिया जाता है। और एक समस्या का सामना आपने ज़्यादातर किया होगा, बच्चे या बड़े ज़्यादा समय तक जब गर्मी में रहते हैं, उनके शरीर पर नमी रहती है, तो उन्हें गमोरिया की समस्या हो जाती है। इस गमोरिया को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। यह गमोरिया आपको पीठ में, गर्दन के पास में या बॉडी के किसी भी पार्ट में हो सकता है जहां गर्मी ज़्यादा हुई है। तो गमोरिया को ठीक करने के लिए जब भी डॉक्टर के पास जाते हैं तो यह पाउडर सबसे पहले लिखा जाता है और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है। और इस पाउडर की एक सबसे खास बात है, इसका प्रयोग किसी भी उम्र के व्यक्ति मरीज ले सकते हैं, चाहे वो एक महीने का बच्चा है या ओल्ड एज के पेशेंट है। तो इसका प्रयोग इन सभी प्रकार के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए लिया जाता है। और कई बार आपने एक बात जरूर से नोटिस की होगी, कई डॉक्टर clotrimazole powder तथा clotrimazole cream दोनों ही मरीज को लिख देते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है, यदि किसी व्यक्ति को ड्राई इन्फेक्शन तथा वेट, किसी को जो फंगल इन्फेक्शन वहाँ पे ड्राइनेस है या उस पर नमी हो रही, दोनों प्रकार के इन्फेक्शन है, तो ड्राई जो इन्फेक्शन है वहाँ पे क्रीम लगाने की सलाह दी जाती है और जो गीला इन्फेक्शन है जहाँ पे नमी है वहाँ पे पाउडर लगाने की सलाह दी जाती है, जैसे कि दोनों इन्फेक्शन को ठीक किया जा सके। अब अगर इस पाउडर के साइड इफेक्ट को जानें, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं। जनरली साइड इफेक्ट नहीं देखे गए, लेकिन अगर साइड इफेक्ट होंगे तो वही होंगे जिसके लिए इसका प्रयोग लिया गया है। जैसे जिस जगह पे इसको लगाया गया है वहाँ पे दर्द होना, जलन होना, खुजली होना, रेडनेस हो सकती है, सूजन आ सकती है, इस तरह की कुछ समस्या वहाँ पे होगी। यदि ये होती है तो जनरली देखा गया है थोड़ी देर बाद अपने आप ही ठीक हो जाती है, लेकिन फिर भी नहीं हो, ज़्यादा सीवियर हो जाए फिर अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस पाउडर का एप्लीकेशन कैसे करना है, लगाना कैसे होता है। तो जैसा अभी हमने जाना था कि इस पाउडर का प्रयोग किसी भी उम्र के व्यक्ति, चाहे वो एक महीने का बच्चा हो या ओल्ड एज के पेशेंट हो, सभी कर सकते हैं। इस पाउडर को लगाने के लिए अगर पॉसिबल हो तो जिस जगह पे आप लगा रहे हैं उस जगह को थोड़ा सा ड्राई कर लें, उसके बाद में इस पाउडर को अच्छी तरह से उस जगह पे फैलाएं और थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा एरिया भी कवर कर लें। और उसको फैलाने के बाद एक बात आप विशेष तौर से ध्यान रखें, उस जगह को, उस फंगल इन्फेक्शन को आप किसी कपड़े से ढकें नहीं, ना ही उस पर बैंडेज करें, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो वो गीलापन जाएगा नहीं और आपकी समस्या जल्दी ठीक नहीं होगी। और यदि आप बच्चे में डायपर रैशेस के लिए या गमोरिया के लिए यूज़ कर रहे हैं तो उस समय भी उसको थोड़े समय के बाद में डायपर पहनाएं या कम से कम डायपर पहनाने की कोशिश करें। और गमोरिया के लिए जब यूज़ करें तो उसे पसीने वाली जगह में ज़्यादा नहीं रखें, जिससे जल्दी से जल्दी उसे ठीक किया जा सके। इस पाउडर का प्रयोग दिन में दो बार किया जाता है और कितने ड्यूरेशन है तो ड्यूरेशन तो व्यक्ति की नीड के अकॉर्डिंग है, किसी को हफ्ते भर में अच्छा रिजल्ट मिल जाता है, किसी को लंबे समय तक लगाना होता है, किसी प्रकार की समस्या नहीं, आपकी आवश्यकता अनुसार आप इसको लगा सकते हैं। यह पाउडर आपको मेडिकल स्टोर पे एज ए ओटीसी प्रोडक्ट भी मिल जाएगा, बिना डॉक्टर की सलाह भी इसे ले सकते हैं। लेकिन अगर बच्चों में इसका प्रयोग कर रहे हैं तो एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर से ले लें, हो सकता है आपका बच्चा इसे एलर्जी को।
एक इस पाउडर को प्रयोग करते समय समस्या और आती है, अगर नमी वाली जगह इसको लगाते हैं तो दो तीन बार लगाने के बाद एक सफ़ेद परत टाइप वहाँ पे दिखने लग जाता है, जो कि पाउडर का जमा हो जाता है। तो मरीज सोचता है ये पाउडर हमेशा के लिए रह जाएगा, जमेगा और स्किन से बाहर नहीं निकलेगा। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, जब वो फंगल इन्फेक्शन ठीक हो जाता है तो एक परत के रूप में पाउडर बाहर निकल जाता है, कोई समस्या नहीं है, आप इसे रेगुलर प्रयोग करते रहें। तो दोस्तों यह पूरी जानकारी थी clotrimazole dusting powder के बारे में, जिसकी फेमस ब्रांड है candid powder. उम्मीद करता हूं पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया हो तो नीचे बटन को दबाकर जोर से subscribe कर दो, पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.